गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। और ये जो मेरा सुबह का कार्यक्रम है वो चल रहा है और ऊपर पूरे कपड़े आपको फैले दिख रहे होंगे। तो ये मेरा सेकंड फ्लोर है, तो यहाँ पे जो कपड़े आजकल सूख नहीं पाते हैं छत पे, दिन में हम छत पे फैलाते हैं, फिर उसको शाम को लेके आके रख देते हैं। तो खैर ये सब जगह अभी यही चल रहा है जहाँ जहाँ धूप नहीं आ रही है। तो ये मैं अपने जो हाथ से धुले हुए कपड़े हैं इनको ड्राई कर रही हूँ और उसके बाद इनको छत पे फैलाऊँगी जब तक मौसम सही रहेगा, मतलब मौसम क्या सही रहेगा तीन चार बजे तक, उसके बाद उनको ला के फिर से यहाँ पे डाल दूँगी <laughs> और जब तक ये सूखेंगे तब तक यहीं पे रहेंगे। हम में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो हम लोग सोचते हैं कि कल मैं ये करूँगी या एक हफ़्ते के बाद मैं ये करूँगी वो करूँगी, या मैं अपने जन्मदिन से ये करना शुरू कर दूँगी या नए साल से, मतलब अलग-अलग टाइम पे हम लोग अपने अलग-अलग रेजोल्यूशंस लेते हैं, लेकिन हम लोग उसको फुलफ़िल नहीं कर पाते। रीज़न्स उसके बहुत सारे होते हैं। तो यहाँ पे आज मैं आपको एक रीज़न बताने वाली हूँ, क्योंकि कई बार होता है ना कि हम उस रीज़न को अक्सर इग्नोर कर देते हैं। चलिए मैं आगे बताऊंगी आपको कि ऐसी कौन सी चीज़ है जिसकी वजह से हम Stuck feel करते हैं। तो चलिए अब मैं नीचे आ गई हूँ और अब मैं तैयार हो रही हूँ। मैं यूज़ कर रही हूँ Mamaearth का vitamin C daily glow face cream. इसमें है विटामिन सी और टर्मरिक। तो टर्मरिक जो है हमारे स्किन के डलनेस को हटाता है, स्किन को नेचुरल ग्लो देता है या रेडिएंट ग्लो देता है। और इसमें power of fifty X vitamin C है जो कि हमारे स्किन को ब्राइटन करता है, और नियासिनामाइड है जो कि इवन स्किन टोन को प्रमोट करता है। तो ये मैंने निकाल लिया है, ये ट्रांसपेरेंट है और जितना आपको क्वांटिटी चाहिए उतना निकाल लीजिए और आप इसे नेक और फेस पे मसाज करेंगे जेंटली जब तक ये अच्छी तरीके से स्किन में एब्जॉर्ब ना हो जाए। तो ये स्किन में एब्जॉर्ब हो चुका है मेरे और ये मेड सेफ सर्टिफाइड है, तो आप निश्चिंत होकर यूज़ कर सकते हैं। और डर्मेटोलॉजिस्ट द्वारा टेस्टेड है और हर टाइप की स्किन के लिए सूटेबल है। तो मैंने आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और मेरा कूपन कोड अगर आप यूज़ करते हैं जो कि स्क्रीन पे दिख रहा है तो आपको Mamaearth की वेबसाइट पे ट्वेंटी परसेंट और डिस्काउंट मिल जाएगा। Mamaearth का fifty X vitamin C daily glow face serum आपको Amazon, Nykaa, Purplle, Flipkart और Mamaearth की वेबसाइट पे मिल जाएगा। और Mamaearth की ऐप की लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दी है, तो वो डाउनलोड करते हैं तो जो भी ऑफर्स होंगे उनका नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाएगा। और इसके साथ ही जैसे भी जो भी ऑर्डर आप Mamaearth से प्लेस करते हैं, आपका हर एक ऑर्डर एक प्लांट से लिंक किया जाता है। और 2025 तक Mamaearth का एम है एक मिलियन ट्रीज़ प्लांट करने का। और मुझे मेरी स्किन काफ़ी सही लग रही है। तैयार होने के बाद फिर मैंने अपना किचन में आके नाश्ता बनाया। नाश्ते में मैंने बनाया पराठे, उसके बाद सूखी सब्जी और रायता। तो ये हमारा ब्रेकफास्ट है। और आज कमल जी को कहीं जाना है तो ब्रेकफास्ट के बाद फिर मैंने फटाफट से लंच बनाया था, फिर वो चले गए। और अब मेरी जो हालत देख रहे हो ना अस्त व्यस्त, तो ये यही रीज़न होता है हम सबके घरों में कि हम लोगों के घर में बहुत टाइम से हम लोगों ने डीक्लटरिंग नहीं की होती है, जिसकी वजह से हमारा माइंड जो होता है उसको पता होता है कि हाँ मेरे पास ये चीज़ें हैं। तो माइंड है हमें ऐसा फील होता है कि हम स्टक हो गए, हमें समझ में नहीं आ रहा क्या चल रहा है। तो जब भी आपको ऐसा लगे ना तो अपने घर की सफाई करना शुरू कर दीजिए। आज मैंने अपने घर के जो भी बेड थे ना बॉक्स वाले, सबको निकाला, मतलब सारा सामान उसमें से निकाला, जो ऊपर वाला बेड बॉक्स था उसको भी निकाला, उसमें सारे रजाई गद्दे, और अभी आपको बेड के ऊपर एक्स्ट्रा रजाई वगैरह नज़र आ रहे होंगे, वो सारे मैंने निकाले, जो यूज़ के थे निकाल लिए, और कुछ मैंने कंबल वगैरह ऊपर रख दिए जो मुझे फेंकने हैं, मतलब जो निकालने हैं, डिस्कार्ड करने हैं। और ये जो है कारपेट मैंने ख़रीदा था, उसका मैं कर्टन बना के लगा रही हूँ, क्योंकि ये मैंने ख़रीद लिया, फिर कमल जी ने मुझे डांटा तो मैंने सोचा कि इसका यूज़ यही कर लेती हूँ, तो इसको मैं कर्टन की तरह यूज़ कर रही हूँ इधर बालकनी वाले गेट में। और शाम हो चुकी है तो कमल जी भी आ गए, क्योंकि आज मैंने पूरे दिन बहुत सफाई की, इसलिए मेरी हालत धूल से बिल्कुल ही ख़राब हो रखी है। और ये बहुत अच्छा तरीका है, जब भी आपको लगे ना कि हाँ आप स्टक हो गए, आप मतलब कोई भी काम टाइम से नहीं कर पा रहे हैं, टाइम टेबल नहीं फॉलो कर पा रहे हैं, अपने घर की क्लीनिंग शुरू कर दीजिए। जैसे ही आप क्लीनिंग शुरू करते हैं ना, एक तो आपकी जो एनर्जी है, स्टक एनर्जी है, वो आपकी रिलीज़ हो जाएगी और आपको माइंड काफ़ी हल्का लगेगा। और उसके बाद आपको आ, मतलब कोई ऐसा काम अटका हुआ जो आप बिल्कुल नहीं करना चाह रहे हैं, वो करने का भी आपका मन करेगा। और ये आजमाई हुई तरकीब है <laughs> मतलब ये ट्रिक आजमाई हुई है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। जब भी आपको ऐसा लगे अपने घर का ज़्यादा नहीं, जितना कर सकते हैं उतना करना शुरू कर दीजिए। और इधर जो प्लांट्स हैं ये भी थोड़े गंदे हैं, धूल है इस पर, तो इसको मैं बाद में करूँगी। तो ये मैंने इस पर रेड कलर का वो बिछाया है सेटी के ऊपर। और इधर मैंने सारी चादरें वगैरह सब तीन मतलब तीनों फ्लोर के कह रही हूँ, तीनों बेडरूम के बदल दिए। एक का तो कमल जी से ही लगवा लिया मैंने, और जो दूसरे कमरे का बेड है उसको मैंने पूरा खाली करके जितना उसमें रज़ाई गद्दे थे ऊपर वाले फ्लोर के, वो सारे मैंने खाली कर दिए। जो काम का है उसको रखा, और जो चीज़ें कई बार ऐसा होता है ना, हम रखे रहते हैं चीज़ें और किस लिए रखे रहते हैं पता नहीं, वो यूज़ नहीं करते। तो जो चीज़ आपको लगता है ना यूज़ किया उसको यूज़ कर लीजिए, वो कल कल के भरोसे मत रखिए, नहीं तो बहुत सारी चीज़ें हम कल कल के भरोसे रखते हैं और वो रखी रह जाती हैं, काम नहीं आती हैं, फेंकना पड़ता है।
तो
जो चीज़ आपको लगता है आपकी काम की है उसको यूज़ कर लीजिए, और किसी गेस्ट के लिए या किसी और के लिए कि हाँ वो आएंगे तो यूज़ करेंगे, ऐसा मत रखिए। जो चीज़ अच्छी लगती है खुद भी यूज़ किया कीजिए। और ये अभी मैंने रिसेंटली मैंने ये ब्लिंकिट से मंगाया था, और मैंने इसको बेड पे बिछाने के लिए बेडशीट की तरह मंगाया था ये ब्लैंकेट, तो ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा था, लेकिन ये बेड में थोड़ा सा छोटा पड़ गया, लंबाई ठीक थी चौड़ाई कम पड़ गई, तो मैंने इसको ब्लैंकेट की तरह ही सोचा यूज़ करने का। और नीचे आने के बाद मैंने पहले स्वेटर चेंज करी, इतनी धूल पड़ गई थी। उसके बाद अभी फेस वॉश करूँगी, मतलब बहुत <laughs> बुरा हाल हो गया आज। मैंने पूरा जब हस्बैंड बाहर जाते हैं ना तो ऐसा उस समय तो ऐसा लगता है पूरे घर पे हमारा कब्जा है सारा, मतलब घर उलट पलट दो <laughs> तो मेरे साथ भी यही होता है। उसके बाद जैसे ही मैं सफाई करती हूँ, मतलब अगर साफ़ भी हो ना कोई चीज़, जैसे कबर्ड है उसको फिर से रीअरेंज कर लिया, आप देखोगे कि मतलब जैसे कि आपको Stuck जैसा फील होता है ना, तो बिल्कुल रिफ्रेशिंग सा लगेगा आपको। मैंने ये चीज़ नोटिस किया कई बार अपने साथ भी और कई लोगों के साथ भी जिनको मैंने ऐसे बोला है उन्होंने किया, तो सही में डिफरेंस लगता है। उसके बाद मैं शाम को ये लिट्टी बना रही हूँ, क्योंकि आजकल मौसम तो आप देख ही रहे हो, धूप का तो पता ही नहीं होता। तो लिट्टी और बहुत सारे लोग पूछते हैं कि लिट्टी के साथ आप बैंगन का भरता नहीं बनाते, तो बैंगन हम लोग बहुत ही कम खाते हैं, तो इसलिए मुझे चटनी बनाना ज़्यादा आसान भी लगता है। तो आज डिनर वगैरह के बाद फिर मुझे नेल पेंट लगाना है, क्योंकि ये नेल पेंट लगाने का ना बड़ा ही झंझट वाला होता है, थोड़े दिनों में फिर हटने लग जाती है। तो फिर मैं डिनर के बाद आज यही करूँगी। वैसे तो मैं जो कच्ची घानी सरसों तेल होता है उसमें फ्राई करती हूँ, लेकिन अभी मैं उसमें कर रही हूँ ऑलिव ऑयल में। तो इसमें मुझे ये डिफरेंस लगता है कि हाँ, जैसे सरसों तेल में करती थी तो थोड़ा सा हैवीनेस लगता था, लेकिन इसमें वैसा नहीं लगता। मतलब खाने के बाद भी बिल्कुल ऐसा लगता है कि जैसे हमने नॉर्मल खाना खाया है। और उसके बाद जो अगला रीज़न होता है कि हम अपनी जो गोल्स होते हैं या हम अपने जो रेजोल्यूशंस लेते हैं उनको पूरा नहीं कर पाते हैं, उसका ये रीज़न होता है कि हम जो अपना डे स्टार्ट करते हैं ना मॉर्निंग का, वो टाइम हम आ, मतलब अच्छी चीज़ों में नहीं बिताते, जैसे फ़ोन में लग गए या कुछ इस टाइप की रील्स या कुछ भी इस टाइप की चीज़ देखने लग गए, तो उससे हम बहुत ज़्यादा जल्दी डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं। तो इसलिए मॉर्निंग का जो टाइम होता है ना, सुबह उठने के बाद का इमीडिएट टाइम, वो चीज़ हमें बहुत ध्यान से यूज़ करना चाहिए, मतलब उसको बहुत ही सोच समझ के यूज़ करना चाहिए। सबसे पहले जो भी प्रेयर हम करते हैं वो करनी चाहिए, उसके बाद जो हमें दिन भर में करना है वो शेड्यूल कर लेना चाहिए। आप देखेंगे कि उससे आपकी life में काफ़ी चेंज आ रहा है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि सुबह सुबह ना आप कभी किसी से कलेश ना करें, किसी से लड़ाई ना करें। अगर आपके घर में आपकी किसी से बनती नहीं है तो उनसे सुबह कुछ देर बात ना करें, एक आध घंटे बात ना करें, क्योंकि सुबह का टाइम होता है कि जैसे हम अपने डे को फ्रेम करना चाहते हैं उस हिसाब से हम फ्रेम कर सकते हैं। और बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है सुबह उठते ही सबसे पहले चाय पियेंगे या न्यूज़ देखेंगे या इधर उधर की बातें शुरू कर देंगे। सुबह उठने के बाद कम से कम एक डेढ़ घंटे कोशिश करें आप बात ना करें, और अगर पॉसिबल है तो, और अगर आप बात करते भी हैं तो बहुत लिमिटेड बात करें, और सुबह कम से कम आधा घंटा तो बिल्कुल ही बात ना करें, अपने लिए टाइम दें और अपने लिए आपको जो प्लान करना है आगे का फ्यूचर या आगे का दिन वो प्लान करें, तो आप देखेंगे आपकी life में काफ़ी काफ़ी चेंज आ जाएगा।
Welcome back friends, और अभी सोने का टाइम है और मैं अभी नहा के आ चुकी हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा धूल में नहा गई थी आज मैं। <laughs> मतलब धूल से ज़्यादा ही हो जाता है कि सुबह से अगर मतलब सुबह हाँ ऑलमोस्ट आज सुबह से ही काम कर रही हूँ क्योंकि कमल जी जल्दी चले गए थे, फिर उसके बाद पूरे घर पे मेरा कब्जा हो गया था, फिर जो भी काम था वो सारा मैंने किया। आज मैंने काफ़ी सफाई की और मुझे मतलब तसल्ली मिल रही है सही में चीज़ों को रीअरेंज करना, सफाई करना, मतलब इससे ज़्यादा मुझे नहीं लगता कि कुछ भी ज़्यादा सुकून दे सकता है। और आजकल की न्यूक्लियर फैमिली में अक्सर ऐसा होता है ना कि जैसे कि आ, मतलब हम लोगों को कोई ये नहीं होता कि हम कभी सुबह जल्दी उठना चाहें तो उठ सकते हैं, लेट भी उठना चाहें उठ सकते हैं, मतलब मोटिवेशन जैसा रह नहीं जाता। मतलब बहुत सारे केसेस में खास करके अगर हम होम मेकर हैं तो, और जॉब कर रहे हैं उसमें तो ये है कि जाना ही पड़ेगा, लेकिन होम मेकर्स के केस में ये हो जाता है कई बार ऐसा होता है कि मोटिवेशन की कमी हो जाती है या मतलब कुछ समझ में ही नहीं आता क्या करें, life कहाँ जा रही है, Stuck जैसा फील होता है। अगर आपको Stuck जैसा फील होता है ना तो और कुछ नहीं समझ आता, सबसे पहले घर की सफाई करनी शुरू कर दीजिए। आप देखेंगे ना कि आपकी जो Stuck एनर्जी थी ना, वो रिलीज़ हो जाएगी और आपको काफ़ी अच्छा लगेगा। और जिन लोगों को काफ़ी डिप्रेसिंग थॉट्स आते हैं ना, तो वो भी आप साफ़ सफाई करना शुरू कर दीजिए, आपको अपने में बहुत चेंज लगेगा। और अगर आपको सफाई करना डिफिकल्ट लगता है तो जो चीज़ें आपको अच्छी लगती है, जिसमें आप बिल्कुल डूब के करते हैं, जैसे कोई किसी को डांस अच्छा लगता है, जिसको जो अच्छा लगता है वो करना शुरू कर दीजिए। और घर में हमारे बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं ना, जैसे कि हम लोग रखे रहते हैं कि यूज़ होएंगी या हम बाद में यूज़ करेंगे, कई ऐसी चीज़ें होती हैं हमारे पास पड़ी होती है, हमें पता ही नहीं होता, तो उन चीज़ों को निकालिए, यूज़ कीजिए, क्योंकि ये नहीं पता होता ना कि कल हम वो चीज़ें यूज़ करें ना करें। कई बार ऐसा होता है कि वो हमें लगता है कि हाँ ये अब ट्रेंड में नहीं है, ये अच्छी नहीं लग रही है, तो इसलिए जो चीज़ों में आपने पैसे लगाए उनको अच्छी तरीके से यूज़ करिए, उसके बाद आपको निकालना है उनको निकालिए। या किसी को अगर आपको लगता है कि आपके नहीं यूज़ की है, आपको नहीं पसंद है, तो आप किसी और को दे दीजिए जिसको लगता है, आपको लगता है कि जिसको ये यूज़ हो जाएगा। इससे बहुत फ़र्क पड़ता है, एक तो घर भी आपका साफ रहेगा, माइंड क्लीन रहेगा, और जितना टाइम हम टेंशन लेने में लगाते हैं ना, वो टाइम में अगर हम साफ सफाई में लगा लेंगे तो टेंशन भी नहीं होगी और हमें मतलब खुद को भी अच्छा फील होगा, घर के लोगों को भी अच्छा फील होगा। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ कि मैंने एक चीज़ देखा है कि हम लोग रात का जो है ना, बहुत सारी लेडीज़ हैं, रात को भी मतलब कोई उनका रूटीन नहीं होता कि रात को एक प्रॉपर हमारा रूटीन होना चाहिए कि हमें अगले दिन क्या करना है या हमें आगे क्या करना है, उसकी प्लानिंग हमें ज़रूर करना चाहिए। हो सकता है आप हंड्रेड परसेंट ना फॉलो कर पाएँ, दस परसेंट या एक ही परसेंट फॉलो कर पाएँ, लेकिन एक प्रॉपर आपके माइंड में वो सिस्टम होना चाहिए। तो अगर आप नहीं फॉलो कर पाते हैं ऐसे तो लिखना शुरू कर दीजिए। जैसे ही आप लिखने लगेंगे ना, आपको लगेगा धीरे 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 हम चीज़ों को आराम से फॉलो कर पा रहे हैं। तो चलिए आज का ब्लॉग यहीं तक था। मैं बहुत ज़्यादा थक गई हूँ, <laughs> इतनी सफाई करी आज, सही में आज बहुत अच्छा लग रहा है। अब मुझे तीसरी मंजिल की सफाई करनी है, मतलब आ, सफाई तो कर रखी है, मतलब थोड़ा सा और declutter करना है ताकि ज़्यादा अच्छा लगे मुझे। तो चलिए आज का ब्लॉग यहीं तक था, मिलती हूँ आपसे नए ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।